हेलो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, बहुत सारे लोग हैं जो भगवान में विश्वास रखते हैं और एक ऐसा भी तबका है जो भगवान में विश्वास नहीं रखता है। तो जो लोग भगवान में विश्वास रखते हैं उसके लिए अंग्रेज़ी में शब्द प्रयोग होता है थीस्ट, और जो लोग विश्वास नहीं रखते हैं तो थीस्ट के आगे अ लगाना है, बन जाता है अथीस्ट। ऐसा भी एक तबका है, ऐसे भी लोग हैं जिनका भगवान में विश्वास होता है और कभी-कभी कुछ समय के लिए भगवान से विश्वास हट जाता है, फिर लौट आता है। ऐसा कभी शायद आपके साथ हुआ हो कि कोई विपरीत परिस्थिति आपके जीवन में आई हो और आपने भगवान से बहुत प्रार्थना की हो कि भगवान आप हमारी मदद करें, जिस भी भगवान को आप मानते हैं किसी भी धर्म में। लेकिन ये एक फैक्ट देखने में आया है कि हो सकता है कि 70% चांसेस हैं कि भगवान आपकी बात को सुन लेगा, लेकिन 30% चांसेस ऐसे भी हैं कि जब आप भगवान से सच्चे मन से प्रार्थना करते हैं लेकिन वो सुनता ही नहीं आपकी बात को, और वो परिस्थिति आपके सामने आ जाती है और आप उससे निकल ही नहीं पाते हैं, और जो नेगेटिव सिचुएशन है वो और भी नेगेटिव होते जाती है। तो सवाल यही उठता है फ्रेंड्स कि क्या भगवान का अस्तित्व है? क्या भगवान सच में है? इसी प्रश्न के बारे में हम बात करेंगे। और मैं आज बात करने वाला हूँ एक बहुत ही बड़े फिजिसिस्ट, बहुत बड़े साइंटिस्ट जिनका नाम है Stephan Hawking's. Stephan Hawking's ने इस बारे में क्या कहा है, इस पर मेरा विशेष फोकस होने वाला है। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है काफ़ी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, आप मेरे साथ बने रहें। एल्बर्ट आइंस्टाइन के बाद अगर कोई नाम साइंस के जगत में बहुत ही इज्जत से लिया जाता है तो वो है Stephan Hawking's. Stephan Hawking's, जैसे आप जानते हैं कि उनका जन्म 1962 में हुआ था और अभी कुछ साल पहले ही 2018 में उनकी मृत्यु हुई। जब वो बहुत छोटे थे, 21 साल के थे, तो मोटर न्यूरॉन प्रॉब्लम के कारण उनको पैरालिसिस हो गया था और वो व्हील चेयर पर ही चलते थे तब से।
लोग क्या है, बहुत जल्दी दूसरों के बारे में अपनी अवधारणा बना लेते हैं, अपनी भविष्यवाणी कर देते हैं। लोगों ने ऐसे कयास लगाए कि Stephan Hawking's अपनी पीएचडी पूरी नहीं कर पाएंगे और बहुत जल्दी उनकी मृत्यु भी हो जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स, 55 इयर्स तक वो ज़िंदा रहे और उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी और ज़्यादातर किताबें जो हॉकिंग्स की हैं वो बेस्ट सेलर हुई हैं। लोगों को इंतज़ार रहता था हॉकिंग्स की किताब का आने का और हॉट केक्स की तरह वो किताबें बिक जाया करती थी। 1980 में जब उन्होंने एक किताब लिखी तभी से उन्होंने प्रश्न पूछना शुरू कर दिया था अपने किताबों के माध्यम से कि क्या भगवान सही में है कि नहीं है। Stephan Hawking's ने कैम्ब्रिज में अपना काम किया ज़्यादातर और उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें, एलियंस की बात करें, इसके लिए काफ़ी सारा काम उन्होंने किया है। उसके लिए हम हमेशा उनके ऋणी रहेंगे। उन्होंने फ्यूचर के बारे में हमेशा सोचा है। ये जो बुक उनकी लास्ट किताब थी जो उन, जो उन, उन्होंने लिखी है, उसका नाम ही यही है कि kya bhagwan wahan hain. शायद हॉकिंग्स को महसूस हो गया था कि ये उनकी आखिरी किताब है और जितनी भी किताबें आप उनकी देखेंगे पहले उसमें कहीं भी भगवान का उल्लेख इतना ज़्यादा नहीं आता है। हालांकि 1980 की एक किताब में उन्होंने सवाल ज़रूर उठाया था, लेकिन ये जो किताब छपी आखिर में और जो 2018 के बाद पब्लिश हुई उनके मरणोपरांत, उनके मर जाने के बाद, वो किताब का नाम ही उन्होंने ये रखा रखा था कि kya bhagwan wahan hain. शायद उन्होंने महसूस हो, उन्हें महसूस हो गया था कि ये उनकी आखिरी किताब है। बड़े जो ग्रेट सोल्स होते हैं उन्हें महसूस हो जाता है पहले ही जो दुनिया से जाने वाले होते हैं। और ये किताब उनकी मास्टरपीस साबित हुई। बहुत ही इसकी कॉपीज़ बिकी हैं। अगर आप भी पढ़ना चाहें तो ख़रीद के पढ़ सकते हैं। इस किताब में उन्होंने भगवान के अस्तित्व को ही नकार दिया है। स्टीफन्स का कहना है कि भगवान का कोई अस्तित्व है ही नहीं, भगवान इस दुनिया में या कहीं भी भगवान नहीं है। उनका ये भी कहना है कि किस्मत जैसी कोई चीज़ होती ही नहीं है। ये सब जो है मन को बहलाने वाला एक आइडिया है।
बिल्कुल भी ऐसा उन्होंने कहा है। और बहुत सारे सवाल उन्होंने उठाए हैं और उन्होंने लोगों से भी सवाल पूछे हैं कि विपरीत परिस्थितियाँ आती है तब क्या भगवान उनकी हमेशा मदद करते हैं, क्या किसी ने भगवान को देखा है, क्या कोई सबूत है हमारे पास कि भगवान है कि नहीं है। और उनकी भविष्यवाणी भी है कि ये सदी ख़त्म होते होते लोगों का भगवान पे से और भी विश्वास कम होता जाएगा। और उन्होंने ये स्टेट किया है इस किताब में जिसका नाम है भगवान वहाँ नहीं है। इसमें उन्होंने ये प्रूव करने की कोशिश की है हॉकिंग्स ने कि इस सदी के बाद एक बहुत बड़ा तबका इस सोसाइटी का भगवान में विश्वास नहीं करेगा। थीस्ट लोग जो हैं वो एथीस्ट हो जाएंगे, जो आस्तिक लोग हैं वो नास्तिक हो जाएंगे। तो Stephan Hawking's खुद भी नास्तिक थे, शुरू में वो आस्तिक थे पर धीरे-धीरे वो नास्तिक बन गए। हो सकता है कि उन्होंने अपने जीवन में इतनी परेशानियां झेली हों, पूरा जीवन उनका व्हील चेयर पर बीत गया। और उन्होंने कहा है कि ऐसा बहुत सारे लोग सोचते हैं, इसी किताब में उन्होंने लिखा है कि ऐसा लोग सोचते हैं कि अगर आप अच्छा करते हैं तो भगवान अच्छा परिणाम देता है। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने किसी का बुरा नहीं किया कभी भी। 21 साल की उम्र में जो मोटर न्यूरॉन प्रॉब्लम हुआ, ज़िंदगी भर उन्हें सफ़र करना पड़ा, व्हील चेयर पर रहना पड़ा। और बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि शायद ये एक श्रापित जीवन था उनके लिए, और वो ऐसा नहीं मानते, पर लोगों का सोचना ऐसा ही हो गया था। उनके बारे में लोग ऐसे ही कहते थे कि अरे इनका तो कुछ पूरा पिछले जन्म का कुछ होगा, ऐसा भी लोग का सोचना है। इस किताब में उन्होंने ऐसा भी कहा है कि स्वर्ग और नर्क जो है ये सारे कंसेप्ट्स मन को बहलाने के लिए हैं, ये बिल्कुल भी इसका कोई अस्तित्व नहीं है। हॉकिंग्स कहते हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ ये। और हॉकिंग्स ये, Stephan Hawking's ये भी कहते हैं कि इंसान के मरने के बाद कोई उसका फिर से जीवन है या कोई लाइफ है, इस अवधारणा के कोई भी सबूत नहीं है, इसलिए इसको बिल्कुल भी मानना नहीं चाहिए। और फ्रेंड्स, Stephan Hawking's तो अब दुनिया में नहीं रहे हैं, लेकिन ये किताब ज़रूर पढ़िएगा जिसका नाम है भगवान वहाँ नहीं है। तो ये किताब आप पढ़िएगा ज़रूर। और ये सवाल आपके, आपसे मैंने शेयर किया है आपके साथ, आपको मैं इस सवाल के साथ ही छोड़ जाता हूँ कि क्या भगवान सही में है या नहीं है, क्या आने वाले सदियों में भगवान का कोई अस्तित्व बढ़ेगा, कम होगा कि बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ये सब सवालों पर आप पॉन्डर करिएगा, आप विचार करिएगा, और आपके व्यूज़ अगर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा।
कैसा लगा मेरा वीडियो फ्रेंड्स? अगर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन किसी और विचार के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।